थॉट ऑफ the day, आज का विचार क्या है?
विचार लो, उस विचार को अपना जीवन बना लो, उसके बारे में सोचो, उसके सपने देखो, उस विचार को जियो। अपने मस्तिष्क, मांसपेशियों, नसों, शरीर के हर हिस्से को उस विचार में डूब जाने दो और बाकी सभी विचारों को किनारे पर रख दो। यही सफल होने का राज है।
इसी विचार के साथ दिन की शुरुआत करते हैं। गुड मॉर्निंग एस्पिरेंट, स्वागत है आपका Focus On Education में। मैं एजुकेटर आप सबके लिए इंपॉर्टेंट फैक्ट्स लाई हूँ जो कि आपके competitive exams में हेल्प करेगा। क्या कुछ एक खास, चलिए नजर डालते हैं। आज 5 नवंबर 2020 और फर्स्ट पॉइंट क्या है? किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने डिजिटल भुगतान के लिए आशा पे नाम का एंड्रॉयड ऐप या फिर और वेब पोर्टल लॉन्च किया है? तो वो कौन है? हरियाणा सरकार ने आशा पे नाम का एक एंड्रॉयड ऐप और वेब पोर्टल लॉन्च किया है। क्या करेगा आशा पे? ये आपकी डिजिटली भुगतान करेगा, यानी डिजिटल पेमेंट को प्रमोट करने के लिए इस इस ऐप को लॉन्च किया गया है। और और इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है हरियाणा से? हरियाणा आपके किसमें, किस पे टॉप पर है? तो आपका अनीमिया में सबसे अच्छा परफॉर्मेंस करने के लिए, मतलब सबसे अच्छे उसको खत्म करने के लिए प्रावधान हरियाणा ने किया, तो उसमें टॉप पर रहा। और यहीं पे आपका सब ट्रॉपिकल फूड एक्सपो की भी आयोजन किया गया। नेक्स्ट जो है वो आपका किसान मित्र यहीं पर है। चौथा खेलो गेम कहाँ होगा? हरियाणा में होगा। और यहीं पे सी ई सचिवालय की भी शुरुआत की गई। ये कुछ पॉइंट थे इंपॉर्टेंट हरियाणा से। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है? केंद्र, किस केंद्र शासित प्रदेश ने खुले सिगरेट और बीड़ी के बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? ये किसने किया है? दिल्ली गवर्नमेंट ने किया है। ठीक है, अगर आपको यही चीज सेम प्रश्न पूछे राज्य के, तो वो कौन क्या है? महाराष्ट्र किया है। तो ये दोनों याद रखिएगा। अभी केंद्र शासित प्रदेश कौन बन गया है जिसने कि सीरी, सी, सिगरेट और बीड़ी के ऊपर पूरी तरह प्रतिबंध लगा दिया, तो दिल्ली गवर्नमेंट। अगर राज्य पूछेगा तो राज्य पूछेगा तो आपका उत्तर होना चाहिए महाराष्ट्र। दिल्ली से और के इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है कि यहीं पे पहला फर्स्ट प्लाज्मा बैंक यहीं खोला गया था, याद रखिएगा। यहीं पे डीआरडीओ द्वारा 12 दिन में एक हॉस्पिटल की शुरुआत की गई, मतलब ओपन कर दिया गया बना के। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे दिल्ली से। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? किस राज्य ने मछुआरों के लिए भारत का पहला रेडियो चैनल शुरू करने की बात की है? ये इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान दीजिएगा कि कौन सा ऐसा पहला राज्य, क्योंकि फर्स्ट जो भी पूछा जाता है तो वो इम्पोर्टेंट बन जाता है। तो पहला ऐसा राज्य बन गया जिसने कि रेडियो चैनल शुरू किया, किसके लिए? मछुआरों के लिए। तो वो कौन है आपका? तमिलनाडु। तमिलनाडु तो आपका जो फिशिंग है उसमें भी टॉप पर है, और यहाँ पे गुड गवर्नेंस भी यहीं पर है, ठीक है, इसमें भी टॉप पर है। ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे किससे? आपके तमिलनाडु से। नेक्स्ट पॉइंट क्या है देखिए, किस संस्था द्वारा किए गए सर्वे की रिपोर्ट के अनुसार जुलाई से सितंबर दो ट्वेंटी ट्वेंटी की अब अवधि में बिजनेस कॉन्फ्रेंस इंडेक्स में फोर फोर्टी वन पॉइंट वन की बढ़ोतरी देखी गई है। तो किसमें देखी गई है? N C A I R में देखी गई थी। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा ये ये वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या है ये? अंतर संसदीय संघ यानी इंटर इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का मुख्यालय कहाँ है? तो ये आपका जिनेवा में, स्विट्जरलैंड में है। जिनेवा में तो कई सारे हेडक्वार्टर्स हैं, लेकिन अभी जो चर्चा में रहा वो कौन है? इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन। इसकी स्टैब्लिशमेंट कब की गई थी? तो ये अठारह eighty nineteen sorry eighteen eighty nine में किया गया था, ठीक है। और इसके मेंबर कितने हैं? तो वन सेवेंटी नाइन मेंबर हैं, ये याद रखिएगा। और ये न्यूज में क्यों रहा, मैं इसके बारे में आपको इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में क्यों बता रही हूँ, क्योंकि यहाँ पे अभी चुनाव हुआ और इसके हेड चुने गए हैं। तो अभी कौन चुने गए हैं? पुर्तगाल के हैं कौन? दुआरते, दुआरते पचेको, याद रखिएगा ना, पचेको, जैसे पचक जाओ, पचेको, तो ये इनका नाम ये है। और ये हर मतलब कोई भी जो हेड होता है इनका, ये तीन साल के लिए बना जाता है। तो इनके जो हेड के का टेन्योर कितना होता है? तीन साल का, यानी ये 2020 से 2027 तक के, तेईस तक के लिए रहेंगे। और इसका कौन सा भी बैठक था? तो 206 नंबर का इसका बैठक था। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Water risk filter online portal किसके द्वारा विकसित किया गया है? ये भी इंपॉर्टेंट है। ये आपकी डब्ल्यू डब्ल्यू ई यानी वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड के द्वारा विकसित किया गया है। ये ऑनलाइन पोर्टल था जिसमें कि इन्होंने एक रिपोर्ट को पब्लिश किया। उस रिपोर्ट को देख लेते हैं। तो रिपोर्ट में क्या था, इंडिया की तीन स्टेट बहुत खराब कंडीशन में है। मतलब उन्होंने कहा कि यहाँ पे वाटर 2050 तक वाटर क्राइसिस देखने को मिलेगा, यानी पानी की बहुत ज्यादा कमी हो जाएगी। तो कहाँ वो कौन कौन से है? जयपुर राजस्थान में, इंदौर एमपी और थाने राजस्थान, ठीक है, ये है। अगर पूछा जाए जयपुर का स्थान क्या है, तो अगर 100 सिटी की इंडेक्स निकाली गई थी उसमें 45 नंबर इंडेक्स में स्थान मिला है किसको? जयपुर को। तो बहुत खराब कंडीशन है इंडिया की। और अगर पूछा जाए डब्ल्यू डब्ल्यू ई की हेडक्वार्टर का है, तो ये आपकी स्विट्जरलैंड में ही है, लेकिन प्लेस अलग है, जिनेवा नहीं है, ध्यान रखिए, ग्लैंड है, ठीक, ये याद रखिएगा। चलिए, और इसका अगर पूछा जाए डब्ल्यू डब्ल्यू ई का F W W F का आपका जो मैस्कोट होता है वो क्या है? तो पांडा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की नजर डालें, वो क्या है? गुजरात किस, गुजरात की सतर्क आयु आयोग के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो किसे नियुक्त किया गया है? वो आपकी संगीता सिंह को किया गया है। कहाँ पर है ये, मतलब क्या काम करेंगी? तो सतर्कता आयोग जो होता है, ठीक है, अवेयरनेस यूनियन, उनकी ये हेड बनाई गई हैं। और गुजरात किस पे टॉप पर है? तो गुजरात आपका कंपोजिट वाटर पे मैनेजमेंट में टॉप पर है, installment of solar roof top पे टॉप, टॉप पर है, और अभी एक्स, एक्सपोर्ट रेडीनेस इंडेक्स आया था उसमें भी टॉप पर है। और गुजरात पहला ऐसा है राज्य जहां पे सी प्लेन की शुरुआत की गई है, और वो प्लेन कहाँ से आया है? तो वो प्लेन आपका मालदीव से आया है। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है? सार्वजनिक क्षेत्र की power grid corporation of India ने किस ने किसे अपना निर्देशक नियुक्त किया है? तो किसे किया है? अभय चौधरी जी को नियुक्त किया है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, उस पर नजर डालें। एक और इंडेक्स आया, उसका नाम क्या है? साइमन एन एनोहल्ट स्पाइस साइस, ठीक है, साइस ने के द्वारा एक national brand brand broad index को किस किस आ, कौन सा देश इस पर टॉप पर रहा? मतलब इसका क्या है कि एक साई ऑन्टल थे कंपनी, एक ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने एक इंडेक्स निकाला नेशनल नेशनल ब्रांड इंडेक्स, यानी राष्ट्र के, अगर राष्ट्र के तौर पे देखें तो कौन सा ऐसा राष्ट्र है जो कि एक ब्रांड की तरह काम कर रहा है, ठीक है, समझे क्वेश्चन को। तो ब्रांड की तरह कौन काम कर रहा है, उसमें टॉप पर कौन है? तो जर्मनी, फिर ब्रिटेन, उसके बाद तीसरे नंबर पे है आपका इंडिया। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? O V Vijayan memorial literacy award किसे दिया गया? तो ये सुभा चंद्रा जी को, सुभाष चंद्रा जी को दिया गया। इनकी उपन्यास थी समुद्र सीला। नेक्स्ट पॉइंट को नजर डाली, वो क्या है? ये इंपॉर्टेंट है। गंगा उत्सव 2020 किस मंत्रालय द्वारा मनाया जाता है? तो हमें सबको पता है ये जल मंत्रालय के अंदर आता है। ये इंपॉर्टेंट क्या है, कब से कब तक? दो से चार तक मनाया जाएगा। और जो राष्ट्रीय नदी है वो कब घोषित की गई थी? तो वो चार नवंबर को घोषित किया गया था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट न्यूज है। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपकी भारतीय अक्षय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड कब स्थापित की गई थी? तो ये 1987 में स्टैब्लिशमेंट की गई थी। ये क्या कार्य करती है? तो ऊर्जा जो स्वच्छ ऊर्जा वितरण के लिए समर्पित है और ये एक वित्तीय संस्था है। इस पॉइंट को याद रखिएगा। इन्होंने अभी कंपनियों के साथ टाई अप किया है जिससे कि वो रिन्यूएबल एनर्जी पर काम कर सके। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे लिए, वो है ये मिशन सागर दो के तहत सूडान में खाद्य सहायता किस आईएनएस द्वारा भेजी जा रही है। तो ये मैंने आपको पहले प्रीवियस ईयर में बत, वीडियो में बताया हुआ है, ठीक है। खाद्य सामग्री भेजी जा रही है कहाँ पे, सूडान में। कौन ले जा रहा है, तो मिशन सागर दो के तहत लिया जा रहा है। और कौन आईएनएस जा रहा है, तो एराव एरावत एरावत आईएनएस है वो ले जा रहा है। और कहाँ कहाँ ले जाएगा, किसी आज सूडान में सिर्फ नहीं, तो जिबूटी, दक्षिण सूडान, इरिट्रिया में महामारी के कारण वहाँ पे खाने की बहुत ज्यादा किल्लत हो गई है, साथ ही साथ मेडिसिन की भी। तो मिशन जो सागर दो है वो इसीलिए काम करेगा। इसका अगर फुल फॉर्म पूछे, Sagar and security for all region. एक सागर लॉन्च हुआ था जो कि 2015 में हुआ था और वो इंडियन ओशन के लिए था। ये पॉइंट याद रखिएगा, ठीक है एस्पिरेंट। चलिए नेक्स्ट पॉइंट पर नजर डालें, वो क्या है, ये आपका इलाहका एयर बेस कहाँ पर है, तो ये बेंगलुरु में है। ये क्यों न्यूज में आया, क्योंकि हमें अभी प्री, आ, मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बताया था कि इंडिया जो है वो होस्ट कर रहा है क्या, तेरहवा एरो इंडिया एक्सपो 2021। और ये कहाँ पे होगा, मैंने बताया था बेंगलोर में, लेकिन बेंगलोर में किस एयर बेस पे होगा ये अभी डिसाइड नहीं हुआ था, लेकिन अब डिसाइड हो गया है। तो क्या नाम है इसका, इला इला हक्का, ठीक है। यहाँ एयर बेस जो है वहां पर इसकी आयोजन की जाएगी, तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। और ये एशिया का सबसे बड़ा एक्सपो है, एयर एक्सपो। नेक्स्ट है आईसीजीएस सेचे सचेत किस राज्य में को दिया गया है, तो ये गोवा को दिया गया है। और गोवा में और इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है, गोवा पहला ऐसा स्टेट बन गया है जिसने कि टैप वाटर जो है ग्रामीण क्षेत्रों तक पहुंचाई है। यहीं पे आपका जी जो नेशनल गेम है कौन से नंबर का, थर्टी सिक्स नंबर का यहीं पे आयोजित किया जाएगा। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, किस राज्य के द्वारा जापान कारपेट फेयर का आयोजन किया जा रहा है, तो कहाँ पे किया जा रहा है, ये यूपी के मिर्जापुर में किया जा रहा है, ठीक है। तो याद रखिएगा ये ये क्या है, जापान कारपेट, कारपेट को जो कालीन होता है ना, कालीन, तो उसके लिए ऐसे तो भदोही भदोही जो है आपका वो जाना जाता है, भदोही जिला। लेकिन यहाँ पे मिर्जापुर में जो जापान कारपेट फेरी को किया गया है कारपेट को बढ़ाने के लिए ही। नेक्स्ट पॉइंट क्या है आपका, और अगर अच्छा हाँ यूपी से अगर देखा जाए क्या क्या इंपॉर्टेंट, तो मनरेगा में टॉप पर किया है यूपी। दूसरा क्या है कि यूपी जो है अभी आ, एक मिशन शक्ति लॉन्च किया था फीमेल के लिए अभी नवरात्र के समय, और एक ऑपरेशन दुराचार भी किया था, वो भी किसके लिए था, स्त्रियों के लिए ही था। और यहीं पे आपका फिल्म सिटी लगाई जा रही है, और आपका और भी कई सारे स्कीम्स लॉन्च, जैसे वल्चर कंजर्वेशन सेंटर लगाया जा रहा है। यूपी में अभी तीन छः जो है वेटलैंड को भी नामित किया गया है। तो ये कुछ पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि सोशल मीडिया द्वारा आर्ट हाउस इन इंडिया को लॉन्च किया गया। तो ये ट्विटर जो सोशल मीडिया है उसने लॉन्च किया। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you aspirant.